गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो यहाँ पे bank nifty का चार्ट आपको नज़र आ रहा हो, दूसरा nifty देख लीजिए। तो पहले हम पोजीशन बना लेते हैं, उसके बाद हम देखिए मैं थोड़ा सा डिस्कस कर ही देता हूँ। चलिए पहले पोजीशन बनाएंगे हम, क्योंकि थोड़ा मार्केट में मूवमेंट तेज़ी का हो रहा है, तो हम क्वांटिटी ऐड कर लेते हैं थोड़ी यहाँ पे। तो हमने क्या किया कि bank nifty में पोजीशन बना ली पुट साइड की, और दूसरा पोजीशन बनाएंगे हम nifty के अंदर भी पुट बाय कर लेते हैं। तो हमने bank nifty और nifty दोनों में पोजीशन बना ली है और करंटली हम बात करें तो फोर थाउजेंड के अराउंड हमारा प्रॉफिट चल रहा है और nifty में थोड़ा सा लॉस नज़र आ रहा है। तो देखिए हमने पोजीशन क्यों बनाई है उसको जान लेते हैं। <clears throat> देखिए आज मार्केट का कैसा सेंटीमेंट है कि सभी को लगता है कि रिकवर हो जाएगा, ऑलमोस्ट सभी सोच रहे हैं कि रिकवर करेगा मार्केट, कहीं ना कहीं रिकवरिंग हो जाएगी, और इसीलिए जो ट्रेंड चल रहा है उसके अकॉर्डिंग ट्रेड नहीं बनाएंगे। वो क्या करेंगे, कॉल साइड की पोजीशन का वेट करेंगे, कहीं ना कहीं कॉल की पोजीशन मिल जाए तो हम इस, इस सपोर्ट के ले लें, इस सपोर्ट के पास ले लें, या नीचे जो भी मिले उनको उस सपोर्ट के आसपास फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। दूसरा देखिए यहाँ पे जब ये कॉल साइड का ये मोमेंटम हुआ और फिर ये मोमेंटम होता है, तो यहाँ पे क्या है कि एक्चुअली यहाँ पे कॉल साइड की पोजीशन नहीं बनती, यहाँ पे क्या है पुट साइड की पोजीशन ज़्यादा बनती है और कॉल साइड की नहीं बनाई जाती। जो रिटेलर होता है वो कॉल साइड की पोजीशन नहीं बनाता, यहाँ पे पुट साइड की पोजीशन बना लेता है। तो पुट साइड की पोजीशन अगर यहाँ पे बन जाती है तो उसको अगर गैप अप मिल जाता है तो उनके क्या हो जाते हैं, वो जल्दी से जल्दी अपनी पोजीशन को निकाल देते हैं। वो वेट नहीं करते ज़्यादा, क्योंकि एकदम अचानक से इतना गैप अप खुल जाता है, गैप अप खुलते ही उनकी पूरी पूरी पोजीशन लॉस में चली जाती है, तो इसलिए वो पोजीशन को काट देते हैं। दूसरा bank nifty में देखिए, bank nifty में भी ऐसा ही कुछ हुआ है। यहाँ पे क्या हुआ, कॉल साइड की पोजीशन बनी है और यहाँ पे उल्टा खोल दिया मार्केट को, गैप डाउन खोल दिया, फिर तेज़ी से सेलिंग हुई और nifty में तेज़ी से हो ही रही। तो दोनों में मार्केट में प्लेयर को निकाल दिया, जो पोजिशनल trading कर रहे थे उनको सभी को निकाल दिया, जो दिखाए दिखा रहा था चार्ट उन सभी को निकाल दिया। चिंता वाली बात है नहीं यहाँ पे। तो जो ट्रेंड चलेगा वही मार्केट में रन करेगा। जो ट्रेंड देखिए मैं समझा पाया हूँ नहीं पाया हूँ मुझे नहीं पता, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूँ, शायद आपको नहीं समझ में आया हो। देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे कॉल साइड की पोजीशन बनी थी, यहाँ पे क्या हुआ है, गैप डाउन ओपन हो गया, तेजी से सेलिंग हुआ, पूरी पूरी कॉल साइड की पोजीशन निकाल दी गई, आ गया ये इतना समझ में। और दूसरा यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे पुट साइड की पोजीशन बनी थी, देखिए ये पुट साइड की पोजीशन बनी थी, तो पुट साइड की पोजीशन बनने के कारण यहाँ पे गैप अप मिला आपको, पूरा पूरा उनको लॉस दिखा दिया गया, उनकी पोजीशन निकाल दी गई। आप समझ गए यहाँ पे क्या बनी है, पुट साइड की पोजीशन, यहाँ पे क्या बनी है, कॉल साइड की पोजीशन। देखिए मैं चार्ट बड़ा गंदा कर दिया आपके लिए, मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। तो आप थोड़ा समझ गए होगे मैं क्या कर रहा हूँ। यहाँ पे कॉल साइड की पोजीशन बनी, उनका भी एसएल हो गया। यहाँ पे यहाँ पे जो पुट साइड की पोजीशन बनी तो उनको गैप अप ओपन होने के कारण उनका वो हो गया, एसएल हिट हो गया। तो यहाँ पे क्या है कि जो ट्रेंड को फॉलो करना होगा हमें, एसएल वगैरह सब इनको खा गए हैं, जो भी जो भी बचे थे मार्केट में इधर उधर कॉल की पुट्स की दोनों की पोजीशन निकाल दी है। तो इसी कारण हमने जो ट्रेंड को फॉलो किया, ज़्यादा हमने यहाँ पे वो कुछ नहीं किया है, जो ट्रेंड चलेगा उसी के अकॉर्डिंग हम बैठ गए मार्केट में। और वैसे थोड़ा सा nifty हमें लॉस दे दे सकता है क्योंकि ये अपसाइड मोमेंटम कर रहा है और bank nifty में कहीं ना कहीं वीकनेस आ रही है, तो कहीं ना कहीं वो I T U T वाले वो कर रहे हैं ना, आज रिजल्ट अनाउंस वगैरह कर रहे हैं, वो प्रॉब्लम करता है, बाकी तो दिक्कत वाली बात है नहीं। तो अभी हम करंटली हम बात करें तो bank nifty में हमारा नाइन थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट चल रहा है और nifty में फाइव थाउजेंड के अराउंड, फोर थाउजेंड के अराउंड लॉस दे रहा है और टोटल जो हमारा नेट सम है वो फाइव थाउजेंड के अराउंड प्रॉफिट ही नज़र आ रहा है। तो अभी तो हम वेट करना होगा मार्केट में, देखते हैं nifty क्या करती है, bank nifty क्या करती है। कहीं bank nifty भी रिवर्स करने लगती है तो हम पोजीशन से निकल जाएंगे, अदरवाइज हम वेट कर रहे हैं। देखिए मार्केट में दो ही चीज़ होती है, बाय और सेल। सभी को बताइए कि बाय और सेल होना है, लेकिन कौन सी चीज़ कहाँ करनी है वो आपको देखना है। आप क्या सोचते हो कि बाय कहाँ करें, सेल कहाँ करें, ये मत सोचिए। आपको ये देखना है बाय कहाँ करना है, सेल कहाँ करना है। आप लोकेशन को फाइंड आउट कीजिए, ना कि बाय या सेल को फाइंड आउट करोगे। अगर आप एक चीज़ के ऊपर फोकस करोगे तो आपको दोनों चीज़ आसानी से मिल जाएगी कि कहाँ बाय करना है, कहाँ सेल करना है। आप ये देखिए, बाय करने के लिए भी जगह होती है, सेल करने के लिए भी लोकेशन होती है, दोनों जगह होती है, लेकिन कहाँ करनी है वो फाइंड आउट करनी है आपको। ये मत देखो मार्केट में पहले शुरुआती दिनों में कहाँ बाय करें, कहाँ सेल करें या बाय करें, आप ये देखें कहाँ बाय करें, कहाँ सेल करें। थोड़ा सा मैं डबल डबल बोल गया हूँ, लेकिन मैं समझाने के लिए बोला हूँ। तो चलिए मिलते हैं मार्केट में, देखते हैं क्या होता है इन पोजीशन में। और nifty थोड़ा सा अपसाइड मोमेंटम कर रहा है, bank nifty थोड़ा वीक नज़र आ रहा है, तो ये कहीं ना कहीं में प्रॉब्लम कर सकता है, ये अपसाइड कर सकता है। जो मैं ये और दे, बता देता हूँ आपको, थोड़ा सा समय ज़्यादा ले रहा हूँ आपका मैं। ये अपसाइड किया और nifty डाउन साइड गया तो हमारी पोजीशन में होगा लॉस में। दूसरा, अगर ये नीचे ये अपसाइड गया और ये भी अपसाइड गया, फिर हमें थोड़े से चांसेस हैं प्रॉफिट होने के। मैं आपको थोड़ा सा बाद में एक्सप्लेन करूंगा ये चीज़, लेकिन अभी मैं आपको होल्ड कर लेता हूं क्योंकि टाइम ज़्यादा हो जाएगा, Video काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो देखना होगा कितना टाइम कुछ एडजस्टमेंट करके उस हिसाब से आपको बताना होगा। तो पहले तो हम एक बार होल्ड कर लेते हैं Video को, फिर मुझे समय लगा मिलेगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा, एक्सप्लेन करूँगा। करंटली हम लॉस प्रॉफिट देख लेते हैं, तो हमें सेवन थाउजेंड एट थाउजेंड का प्रॉफिट चल रहा है और nifty हमें अच्छा लॉस दे रहा है। तो वेट करते हैं मार्केट में, अभी देखते हैं पोजीशन को लॉस में भी निकालना पड़ सकता है आज के दिन, वेट करेंगे थोड़ा।
तो देखिए यहाँ पे nifty काफ़ी लॉस दे रहा है हमें, ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड लॉस नज़र आ रहा है। और nifty में देखिए एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम आया हुआ है और bank nifty भी एक मोमेंटम करने की कोशिश कर रहा है। तो nifty को तो निकालना होगा, ये डाउन साइड मोमेंटम आ तो रहा है लेकिन ये नहीं सस्टेनेबल नहीं है, इसको निकालना होगा हमें nifty को। तो पहले हम nifty में लॉस बुक कर लेते हैं। तो हमने अबाउट फिफ्टी परसेंट का लॉस ले लिया nifty के अंदर। तो चलिए कोई बात नहीं, चलता रहता है मार्केट में, एडजस्ट हो जाएगा। bank nifty मोमेंटम ये भी अपसाइड करने लग गया है, ये भी अपसाइड करने लग गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हो जाएगा। देखते हैं अगर ज़्यादा लॉस निकल आने लगता है तो हम निकल जाएंगे पोजीशन में, वेट करेंगे थोड़ा सा, अभी के लिए तो होल्ड कर रहे हैं। अगर ज़्यादा ही लॉस होने लगेगा तभी निकलेंगे, कहीं ना कहीं हम ट्रैप हो गए हैं या हो जाएंगे पता नहीं, अभी थोड़ा सा पोजीशन को होल्ड करते हैं, देखते हैं। तो करंटली हम बात करें तो हमारा फोर्टी टू फोर्टी थ्री के अराउंड हमारा लॉस चल रहा है और अबाउट थर्टी परसेंट हमें लॉस हो रहा है bank nifty की पोजीशन में। तो देखिए हम अभी भी होल्ड कर रहे हैं पोजीशन, वो हो सकता है हमें लॉस बुक करना पड़ सकता है, लेकिन मैंने आपको क्या बताया था कि दोनों अपसाइड मोमेंटम करेंगे तो हमें थोड़े सी चांसेस हैं पोजीशन के प्रॉफिट बनाने के। वो मैंने क्यों कहा था, देखिए ये अपसाइड जाएगा तो यहाँ पे क्या है कि एसएल रेडी हो जाएंगे। अगर ये अपसाइड मोमेंटम करेगा नहीं, अगर ये nifty बैक साइड कर देता, देखिए nifty डाउन साइड चलने लगता और bank nifty अपसाइड जाने लगता, तो फिर क्या है कि फिर अच्छा नहीं लगता हमें। लेकिन अब ये कर रहा है तो देखिए लॉस बुक करना पड़ेगा शायद आज तो, थोड़ा सा फिफ्टी फोर के राउंड हो चुका है, आ गया हमारा अंत। वैसे तो थोड़ा सा देख लेता हूँ मैं, एक रेड कैंडल रेड कैंडल नज़र आते ही देखते हैं, बस थोड़ा सा तो होल्ड कर रहा हूँ मैं, लॉस ज़्यादा ले रहा हूँ मुझे भी पता है, लेकिन कहीं ना कहीं देखिए सिस्टम कंट्रोल में है अभी भी। फिफ्टी वन फोर्टी निकाल दूँ क्या पोजीशन को, बड़ी समस्या हो रही है। आप कहोगे बहुत ज़्यादा लॉस लेता हूँ, मैं ऐसा नहीं करता। देखिए प्रॉफिट भी मैं काफ़ी लेता हूँ, जब लेता हूँ तो ये क्लियर कर देता हूँ, कैसे हुआ है, थोड़ा सा वेट कर देता हूँ, मुझे थोड़ा सा तो वेट करना होगा। मैं लॉस का वेट नहीं कर रहा, मैं आपको बता देता हूँ, मैं थोड़ा सा प्राइस एक्शन देख रहा हूँ कि कैसा मोमेंटम होगा, थोड़ा सा मुझे वेट दीजिए, थोड़ा सा समय दीजिए। तो करंटली हम बात करें तो हमारा लॉस फोर्टी एट के अराउंड चल रहा है। और देखिए थोड़ा सा क्या हो गया हमसे शायद थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। देखिए ये वाले है ना पैंतीस पाँच सौ वाले, यहाँ पे बाइंग हो गई है थोड़ी सी, और ये ट्रैप तो हो जाएंगे, मैं अभी भी प्रोबेबिलिटी है ट्रैप हो जाएंगे, हो सकता है हमें लॉस बुक करना पड़ जाए, लेकिन ट्रैप तो ये हो गए, ये मुझे ऐसा लगता है। देखिए होने को नहीं होगा, लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि bank nifty nifty को फॉलो करने लगा। देखिए nifty के चार्ट के साथ साथ चल रहा है ये, तो कहीं ना कहीं bank nifty को फॉलो करेगा तो वही प्रॉब्लम हो सकती है। अदरवाइज देखिए मैं पैंतीस पाँच सौ वालों को ऐसे नहीं है कि मैं मुझे इग्नोर भी हो गया था थोड़ा सा, ये भी मानता हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता, मैं चार्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा चलता हूँ, पैंतीस पाँच सौ ज़्यादा कम देखता हूँ, अड़तीस देखता तो हूँ, ऐसा नहीं दे, बिल्कुल इग्नोर करता हूँ, देखता हूँ। आज तो मेरा बिल्कुल भी इग्नोर हो गया था, एक दिन पहले भी हुआ था ऐसा ही और आज भी हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, अभी तो देखते हैं मार्केट का होना तो चाहिए, देखिए आना तो चाहिए मार्केट को इससे नीचे, लेकिन कब आएगा ये नहीं पता। तो कहीं ना कहीं अगर हमें लॉस बुक करना पड़ेगा तो पड़ सकता है। अभी तो हम पोजीशन में लॉस में बैठे हैं, फोर्टी फोर फोर्टी थ्री चल रहा है, देखते हैं, अभी तो हो सकता है लॉस, अभी भी बुक करना पड़ सकता है हमें, देखते हैं, थोड़ा सा तो होल्ड और करना होगा, अभी तो हम थोड़ा सा फेवर में भी आ रहा है मार्केट। तो देखिए करंटली हम बात करें तो थर्टीन थाउजेंड के अराउंड हमारा लॉस चल रहा है और bank nifty में एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है और nifty के अंदर भी रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो देखिए कहीं ना कहीं हमारे फेवर में आ तो गया मार्केट, लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक थोड़ा सा मैं आपको एक लर्निंग पॉइंट ये देना चाहूँगा कि जो मैंने आज किया ना वो आप कभी मत करना कि मार्केट अपसाइड जा रहा है आप होल्ड कर रहे हो पोजीशन, ऐसा मत करना आप कभी भी। मेरा थोड़ा सा क्या है कि trading स्टाइल थोड़ा सा अलग रहता है, ऐसा आप मत करना, अगर ऐसे करोगे तो कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम हो सकती है। मैं तो होल्ड कर सकता हूँ पोजीशन को, अगर ये जीरो भी हो जाता तो एक बार के लिए मैं देख लेता, लेकिन आपको कभी भी मत करना है। थोड़ा सा Video क्या है कि लंबा हो रहा है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कम से कम करूँ इसको, लेकिन फिर भी मैं थोड़ी सी जो लर्निंग पॉइंट है वो ज़रूरी है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि कभी भी आप ऐसा होल्ड मत करना। अभी भी हमारे वापस ये रिवर्स कर सकता है, ऐसा नहीं रिवर्स नहीं करेगा, जब दोबारा से निकलने लगेगा तो फिर हम निकल जाएंगे पोजीशन में, ऐसा नहीं है अभी भी हम होल्ड करेंगे। वो कुछ लॉजिक था, मैंने आपको बताया भी था कि मार्केट दोनों जब दोनों अपसाइड मोमेंटम करेगी तब हम कोई प्रॉब्लम होने वाली है नहीं। जब एक साइड ये डाउन, वो बताया था मैंने, ये डाउन जाएगी, ये अप साइड जाएगी, या nifty डाउन जाएगी या अप साइड जाएगी, तो तब हमें प्रॉब्लम हुई। अगर दोनों ने अपसाइड मोमेंटम करने की कोशिश की तो हमें प्रॉब्लम होने वाली है नहीं। तो देखिए अभी मार्केट हमारे फेवर में आ चुका है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। थोड़ा सा Video लंबा हो रहा है क्योंकि मुझे ज़रूरी था ये बात बताना कि आप कभी भी मत होल्ड करना। अभी हम करंट की बात करें तो फाइव थाउजेंड फोर थाउजेंड के प्रॉफिट में आ चुके हैं। थोड़ा सा तो वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है हमारे, थोड़ा रिवर्सल वगैरह आता है तो हम निकल भी जाएंगे। अभी लॉस बुक कर लेंगे, फोर्टी थर्टी जितना मिलेगा निकाल भी देंगे, लॉस में भी निकाल देंगे, प्रॉफिट में भी निकाल देंगे। थोड़ा सा होल्ड करते हैं पोजीशन को। तो देखिए मार्केट में हमें एक अच्छी सेलिंग देखने को मिल रही है, तो एक बार अपनी पोजीशन को निकाल रहे हैं। तो हमने टोटल प्रॉफिट जो है bank nifty bank nifty के अंदर फोर्टी एट थाउजेंड हमारा प्रॉफिट बुक किया, और जो हमें लॉस नज़र आ रहा था वो भी अराउंड फोर्टी एट फिफ्टी के नज़र आ रहा था, और ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड हमने nifty में लॉस बुक कर लिया। तो टोटल हमने जो अच्छा प्रॉफिट बनाया है, हालांकि हमने bank nifty में क्या किया था, फिफ्टी परसेंट के अराउंड लॉस भी ले लिया था अपने प्रीमियम का, लेकिन रीज़न क्या था देखिए यहाँ पे आप ये मत समझिए कि हमने प्रॉफिट कम बुक किया, एक तो एक्सपायरी है, कहीं से भी थोड़ा सा भी रिवर्सल मिला हमारा जो प्रॉफिट है वो हाफ रह जाएगा। दूसरा देखिए हमने ये वेट किया पूरा पूरा, हमसे रॉन्ग डिसीजन क्या हो गया, मैंने क्या किया, ये अड़तीस पाँच सौ वाला ना ये पता नहीं चला मुझे, ये थोड़ा सा इग्नोर हो गया मुझसे। और ये अदरवाइज़ है ना हम यहाँ यहाँ कहीं पोजीशन बना लेते, इजी बना लेते, मुझे पता था यहाँ पे बना ले। लेकिन मैं आपको ये दोबारा से कहना चाहूँगा कि आप कभी भी ऐसे वेट मत करना। मैं बार बार कह रहा हूँ कि कभी भी आप ऐसा वेट मत करना। मेरा अलग स्टाइल है, थोड़ा सा थोड़ा सा डिफरेंट रहता है। आपको मैं सिखा दूंगा, धीरे धीरे सीखोगे आप इस चीज़ को, आपको पता चलेगा कि कैसे प्राइस मोमेंटम करता है। लेकिन एक बार के लिए आप ये पोजीशन कभी भी मत लेना कि मार्केट अपसाइड जा रहा है और आप होल्ड कर रहे हो, बहुत प्रॉब्लम हो सकती है इस। और दूसरा ऑप्शन बाइंग में, और तीसरा ऑप्शन एक्सपायरी के दिन कभी भी मत करना। Video काफ़ी लंबा हो रहा है, मैं थोड़ा सा और भी एक्सप्लेन कर देता इस चीज़ को कि यहाँ पे हमने क्यों वेट किया था, लेकिन Video काफ़ी लंबा हो जाएगा तो फिर प्रॉब्लम होगी। तो यही था आज का Video, काफ़ी लर्निंग मिला होगा। मैं फिर से कह रहा हूँ कभी भी होल्ड मत करना इस टाइप की पोजीशन को, होल्ड करोगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।